वेल्कम तो मैं चैनल मैं हूँ रोट और आज की इस वीडियो में जो है वाइफाइप अटैक है ठीक है तो अगर आपको कोई भी डाउट हो तो लिंक में डिस्क्रिप्शिन मिल जाएगी मेरे टेलेग्राम की और इंस्टाग्राम की तो तुम्हों पूच देना ठीक है तो मै अपने टर्मिनल पर आ जाता हूँ थोड़ा जूम कर लेता हूँ तो मैं एजर रूट यूजर रन नहीं कर रहा हूँ तो मैं सारे कमांड एजर सूडो टाइप करूँगा ठीक है तो मैं इन बिल्टूल का यूज़ कर रहा हूँ जो काली लिनुक्ष में प्रिंस्टॉल हो होता है तो कमांड होगी सूडो यह में देख लो एक बार कि मैं जो हूँ रूट यूजर वर्क नहीं कर रहा हूँ ठीक है तो सूडो वाइफाइट यहां पर मेरा मॉनिटर मोड ओपन हो चुका है मैं आपको इक बार जो है इन बिल्टूल पर दिखा देता हूँ वायरलेस में वाइफाइट ठीक है यह नेटवर्क अपडेटिंग में स्टार्ट हो चुका है मॉनिटर मोड में जैसे कि मैं आ चुका हूँ अब मेरा जो अटाक है वो सुधाबे रहेगा मैं दोनों WPS नेटवर्क पर अटाक करके दिखाऊंगा जो मेरा मोबाइल होट स्पॉट है और एक राउटर ठीक है इसका पासवड आ चुका है और यह एक बार आपको फोल्डर में शो कर देता हूं कि कहां होगा तो यह रहा क्रेक.txt इसको उपन करते हैं तो यह सारी चीज़े में जो है वो लाके दिनते हैं जितनी भी चीज़े डिस्प्ले हुए थी SSID, SSID, password, WPS, PIN, bank address, सारी के सारी चीज़े ठीक है तो इसमें तो हो गया attack अब जो दूसरा attack है मेरा वह mobile network पर देखते क्या होता है ठीक है तो stop करते हूं तो 800-T यह मेरा simply mobile hotspot है तो इसमें attack करने का try करते हैं तो मैंने start करते attack Pixie Dust actually mobile network का जो signal है वो router जैसा होदा नहीं इसलिए इसके WPS को crack करबाना थोड़ा मुश्किल होदा है phone के तो मैं इसे stop करता हूं अब जो attack को start होगा वो null pin होगा यह null pin latest update है काली में आपको 20.2 में शायद देखने मिलेगा खाली इसी में देखने मिलेगा और जो अगली attack होगी वो pin attack होगी इसके बाद जैसी WPS के सारे attack अगर unsuccessful होते हैं तो यह basically खुद ही WPA network पे attack करना start WPA network के attack जो होते हैं वो WPS network पे start कर देगा जैसे कि आपने देखा कि यह handshake capturing start करने लगा था यह WP का attack होता है इस video में इतना ही thank you और watching thank you कि आपनोशने आपना